नमस्कार आप देख रहे हैं यूग चरण और मैं हूँ आपकी साथ रमश्य शमीन आगे रज़र डालते हैं आज से कुछ खास ख़बरों पर इलेक्टरोल बॉन्ड का मामला एक बाफ फिर सुप्रीम कोर्ट में पहुँच गया है NGO Common Cause और Center for Public Interest Litigation ने बॉन्ड के लेंदेन को लेकर सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में S.I.T. जाज की मांग की है इस पर आज यानि 25 जुलाइट को सुनवाई होनी है सुनवाई CGI D.Y. चंडर्चूर जस्टिस जेबी पारिदवाला और जस्टिस वरोज हुच्छा की बेंच करेगी दोनों NGO की ओर से एड़ोकेट प्रशांद भूशन ने ये याचिका लगाई है कोर्ट ने याचिका स्विकार करते हुए कहा कि इस से जुड़ी बाकी याचिकाओं को भी एक साथ सुना जाएगा मार्च 2024 में इलेक्टरॉल बॉन्ड का डेटा सामने आने के बाद ये याचिका लगाई गई इसमें दो मांगे रखी गई है पहला इलेक्टरॉल बॉन्ड के जरीए कॉर्पोरेट्स और राजविती दलों की बीच लेंदेर की जाच S.I.T. से कराई जाए S.I.T. की निगरानी सुप्रीम कोर्ट की रिटायर जजज करें दूसरी मांग है कि आखिर घाटे में चल रही कंपनियों ने पॉलिटिकल पार्टिस को कैसे फंडिंग दी अधिकारियों को निर्देश दिया जाए कि पॉलिटिकल पार्टियों से इलेक्टरॉल बॉन्ड में मिली राशी वसूल करें क्योंकि अब राथ के जरी कमाई गई राशी है याशिगा करताओ को दावा है कि कंपनियों ने फायदे के लिए पॉलिटिकल पार्टियों को बॉन्ड के जरी फंडिंग दी इसमें सरकारी काम के ठेके, लाइसेंस पाने, जाज एजिंसियों की जाज से बचने और पॉलिसी में बदलाव शामिल है आरोपै की घटिया दवाया बनाने वाले कई फार्मा, कंपनियों ने इलेक्रोल बॉन्ड खरीदे जो फ्रस्चचार निवारन अधीनियम, 1988 का उलंगन है क्यूपै सरकार सन्विदा और आउट्सोर्सिंग से भरे जाने वाले पदों में जल्ड रिजर्वेशन देने की तयारी कर रही है इस मसले को लेकर सरकार बर्द का इनेता दवा बना रहे है मौकिक इस नजाकत देखते हुए सरकार ने आरक्षन विवस्ता बहाल करने का मन बना लिया है विदानसभा की दस सीटों पर होने वाले उपचुनाव से पहले आरक्षन विवस्ता लागू हो सकती है सन्विदा और आरक्षन का मसला विदान मंडल की सिमीती ने उठाया था इसके बाद से ये तूल पकड़ रहा है विपक्ष भी इस मुद्दे पर सरकार को खेर रहा है शासन और सत्ता की गलियारों में चर्चा है कि उपचुनाव से पहले सन्विदा और आउट्सोर्सिंग से होने वाली भरती में स्ट को 21 प्रतिशत, स्ट को 2 प्रतिशत और OBC को 27 प्रतिशत आरक्षन का फाइदा मिल सकता है उत्तर प्रदे सरकार ने विभागों में आउट्सोर्सिंग न्यूक्तियों के संबंद में आपड़े आने शुरू हो गए है सूशन विभाग में 676 में से 512 आरक्षिक्त वर्ग के आउट्सोर्सिंग करमचारी है इन में से 340 सिर्फ OBC वर्ग के है ये संग्या 75 प्रतिशत के आसपास है जबकि अभी इसमें आरक्षन का नियम लागू नहीं है सबकार एक बार आखरे जुटा ले फिर जवाब देगी कि अभी इसमें किस आरक्षित वर्ग के कितने करमचारी है आउट्सोर्सिंग और सन्विदा भर्ति नियूक्ति विभाग नहीं करता है जिस किसी विभाग में सन्विधा और आउट्सोर्सिंग करमचारियों की जबुरत होती है वे खुद अपने स्तर से भरती करते हैं यूपी में सबसे ज़्यादा आउट्सोर्सिंग करमचारी चिकिटसा, नगर और ग्रामिन विकास में हैं लेकिन तीनों विभागों में आउट्सोर्सिंग कर्मचारियों के आगरे जारी नहीं हुए हैं। करनाटक के मुख्यमत्य सिधा रमया पर M.U.D.A. घुटाले में शामिल होने के आरोब लगे हैं। इसी मुद्दे पर विधानसवा में चर्चा के मांग को लेकर विपक्षिदल बीजेपी और G.D.S. के विधायकों ने विधानसवा भवन में राद भर धर्णा किया। बीजेपी की तरफ से जारी एक वीडियो में विधानसवा में नेता प्रतिपक्ष आर अशोक समेत अन्य नेता असेमली में सोते नजरा रहे हैं। विपक्षिदलो का कहना है कि M.U.D.A. गोटाले में मुख्यमती सिद्धर मेया और उनके परिवार के अनने लोगों का नाम भी शामिल है। उन्होंने विधानसवा सत्री के दोरान इस पर चर्चा की मांग की थी। अनुमती नहीं मिलने पर कौउरिस सरकार सी एम और विधानसवा स्पीकर यूटी खादर के खिलाफ नारे बाजी करते हुए धरने पर बैट गए। विपक्षिदलो का कहना है कि वे गुरुवार को भी विरोध जारी रखेंगी। विपक्षिदलो का साथ में कहना है कि M.U.DA के होटाले में शक्की सुई, राज्ये के सबसे महज़पोर्ड व्यक्ति के परिवार की तरफ इशारा कर रही है। उन्होंने मामले में जार्च में गरबड़ी की भी आरोप लगाए। साथ ही जार्च के लिए बनी केमेटी को भी राजनीती खिलाफ से प्रेडित बताया। इससे पहले M.U.D.A. से मुआवजे के लिए फर्जी दस्तावेश त्यार करने के आरोप में करनाटक के मुख्य मंतरी सिदरमेया और नौ अन्ने के खिलाफ शिकायत दर्च की गई थी। समाजिक कारेकर्टा सनेमई किष्णा ने सिदरमेया उनकी पतनी पारवती सालिव मलिक अर्जुन स्वामी जमिंदा देवराज और छे आनने के खिलाफ शिकायत दर्च कराई है। शिकायत में डिप्टी कमिशनर, तैसीलदाल, डिप्टी रजिस्टराट और M.U.D.A. अधिकारियों के भी नाम शामिल है। पुलिस शिकायत के अलावा कृष्णा ने करनाटक के राज़पाल, राज़े के मुखे सचीव और राज़े सुल विभाग के प्रधान सचीव को भी पत्र लिपकर अनियम इत्ताव की जाज की मांग की थी। आरोप है कि मुख्यमंती सी दरमेया उनकी पत्नी और इस्तिदारों ने M.U.D.A. दिकारियों के साथ मिलकर 50-50 साइट वितरन योजना के तहट महेंगे साइट्स को दोपदड़ी से हासिल करने के लिए फरजी दस्तावेश त्यार किये थे। अमेरिका में राश्च्पती पत के चुनाव से अपना नाम वापस लेने के बाद गुरुवार को बाइडिन ने और आवल आफिस से संबोधन दिया। करता हूँ। राश्च्पती की रूप में सेवा करना मेरी जीवन का सम्मान रहा है। लेकिन लोकतंदर की रक्षा किसी भी पज़ से जादा जरूरी है। मुझे अमेरिक्यों के लिए काम करने में खुशी मिलती है। अपनी 11 मिनिट की स्पीच के दोरान बाइडेन ने राश्च्च्टी में अपने कदम रखने के बारे में भी बात की। उन्होंने कहा आपने एक हकलाने वाले बच्चे को अपनी जगा बनाने का मौका दिया, फिर उसे अमेरिकी राज़नीती के शिखर पर पहुँचाया, मैं इसके लिए सबका शुकर गुजार हूँ, मैंने अपने जीवन की 11 साल देश की सेवा में दिये हैं, यह सिर्फ अमेरि बाइडिन के नाती और पोते भी वहां मौझूद रहे, बाइडिन की सीट की पीछे भी परिवार के साथ उनकी अलग-अलग तस्वियर रखी हुए थी, राश्रपती की स्पीच खतम होने पर उनके परिजनों की आखे नम हो गए, बेटी ऐसे ने बाइडिन को गले भी मामने आई, याचिका में कहा गया है सुप्रीम कोर्ट इस मामने में जैन समाज का पक्ष भी सुने, क्योंकि ब्रिटिश म्यूजियम में जो मूर्ती है, वे जैन धर्म की देवी अंबिका की है, वाग देवी की नहीं, भोत्षाला में ASI की वग्यारिक सर्वे में भी बहु रिपोर्ट हाई कोर्ट में पेश कर दी, 22 जुलाई को मामने में एक सुनवाई हुई, हिंदू पक्ष ले कोर्ट को बताया कि उनकी तरफ से सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगा दी गई है, इसमें ASI रिपोर्ट का हवाला देकर फोर्षाला हिंदू पक्ष को देने की मा समाच की है, समाच को पूजा का अधिकान मिले और इसे समाच को सौपा जाए, रो ने कहा कि 1875 में खुदाए के दौरान गोर्षाला से वागदेवी की मूर्टी निकली थी, देकिन दरसन वेल जैन धर्म की देवी अमरिका की मूर्टी है, खनीजों पर वसूले जाने वाज साथ ही कोट निर्ने करेगा कि क्या केंदर के साथ ही राज्यों को भी अपने शेटर में खनीज युक्त भूमी पर टैक्स वसूली करने का अधिकार है, इससे पहले चीफ जस्टिस डिवाई चंदर्चूर की अधिशुता वाली नौ जज़ों की बेंच ने, राज्य सरकार खरन कंपनियों और सारुजरिक शेटर के उपक्रवों की ओर से दायर 86 अचिकाओ पर आर दिन तक सुनवाई के बाद 14 मार्च को फैसर सुरशिक तरख लिया था, सर्वोच नियायन ने द्वारा अपनी वेब साइट पर जारी नोटिस के अनुसार, नौ जज़ों की बेंच इस मामले में गुरुवार सुबा 10 बच का 30 मिर्ट पर सुनवाई करेंगी, बेंच में ज़स्टिस पिशिकेश रॉय, ज़स्टिस अभैस ओका, ज़स्टिस बीवी नागरतना, ज़स्टिस जेबी पारदिवाला, ज़स्टिस मलोज मिश्रा, ज़स्टिस उजवल भूया, ज़स्टिस सतीश चले शर्मा और ज़स्टिस आउक्स्टिन ज़ॉर्ज शामिल है, पिछले सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, सन्विदान में खानी ज़स्टिस अधिकारों पर टैक्स लगाने का अधिकार केवल संसत को ही नहीं, बलकि राज्यों को भी दिया गया है, ऐसे में उनके अधिकार को दवाया नहीं जा सकता है, जवाब में केंदर की ओर से पेश अटर्णी ज़नरल आर वैंक्टन मनी ने तैक्स किया था, केंदर के पास खान और खनीजों पर टैक्स लगाने की ज़्यादा शक्तिया है, साथ ही सालिसिता जनरल तुशार म पैता ने कहा था, कि खान एवं खनी जदी नियम खनीजों पर टैक्स लगाने की डाजियों की विधाई शक्ति पर सीमा लगाती है, और रॉयल्टी तैक करने का अधिकार केवल केंदर केंदर सरकार के पास है, ऐसी खास खबरों को देखने के लिए बने रहे हैं यूग चर कर अधिकार